एक इलाइची और ना जाने कितने काम जीहा चाय से लेकर मिठाईयों तक हर चगा आपको हरी इलाइची देखने को मल जाएगी ये सिर्फ हमारे खाने को स्वाध ही नहीं देती या सिर्फ उसमें सुगंध ही नहीं भरती बल की इलाइची हमारे शरीर के लिए भी बहुत वाइदे मन मानी जाती है क्योंकि इसमें कई औसे भी गुन पाए जाते हैं इलाइची के यही गुन हमें कई बिमारियों से बचाने में मदद करते हैं जी हाँ इलाइची एंटी ऑक्सिडेंट और एंटी बेक्टिरियल गुन मौजूद होते हैं आपको बता दें जो हमारी त्वचा के लिए बहुत लाबकारी है जी हाँ तो आज हमार को इलाइची के कुछ फायदों के बारे बिदाने वाले हैं इलाइची में एंट्री इंसलामेट्री तत्व पाई जाते हैं जो मुँ और तचा के कैंसल की कोशिकाओं से लड़ने में कारगर्स साबित होते हैं यही नहीं अगर आप किसी तरह के यौन रोग या फिर खुट रोग से जोज रहे हैं तो भी इसमें इलाइची बहुत मदद कर सकती है इसे में आपको रात को सोते समय दूद में इलाइची को अच्छे से उबालना हैं और फिर इसमें सहद मिला कर इसे खाना है इससे आपको काफी जादा फाइदा मिल सकता है जी हाँ इलाइची खाने से पेट की समस्या गयस और एसिडिटी में भी बहुत राहत मुलती है जिहां जिन लोगों को सास की बिमारी होती है उनके लिए भी इलाइची बहुत फाइदेमंद होती है ऐसा इसलिए होता है क्योंकि इलाइची की तासीर गर्म होती है फेपरों के सकुचन और अस्थमा में इलाइची काफी मददगार होती है इलाइची की गर्म तासीर की वज़े से सर्दी, खासी, जुकाम और गले की खराश में भी काफी राहत मिलती है इसलिए रोज नियमत रूप से एक या दो इलाइची चबानी चाहिए या फिर रात को गुन-गुने पानी में इसे डाल कर इलाइची को चबा कर खा सकते हैं इन दोनों ही तरीकों से आपको बहुत मदद मिलेगी इसके अलावा इलाइची में एंटी इंफ्लामेट्री एफेक्ट्स और एंटी ओक्सिडंट गुन होने के कारण यह सूजन और इलर्जी जैसी समस्याओं में भी बहुत मदद करती है यही नहीं इसमें मैगनेशियम और पोटाशियम भी अच्छी मात्रा में पाय जाते हैं जिससे शरीर का ब्लड सर्कुलेशन सामाने बना रहता है कई लोगों को पेट से जुड़ी अलसर की समस्या होती है जिससे निजात पाने में उनकी मदद इलाइची कर सकती है बस आपको नियमित रूप से इलाइची का सेवन करना अगर आपको बार बार घबराहत होती है त में कई ऐसे पोशक्तत मौजूद होते हैं जो आपके बढ़ते वजन को रोकने और मोटापा कम करने में भी मददगार साबित हो सकते हैं जी हां तो और अपडेट्स के लिए हमारे साथ क्यों रही ही आरवेदा सर्सर्भी की रिपॉर्ट